हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आपकी UNIT3 का next chapter, chapter number 7, and the name of the chapter is the wind and the sun. बच्चों, ये एक विंड मीन्स हवा और सन यानी आपको पता है सूरज, उनके बारे में एक कहानी है जो अपनी सुपीरियरिटी का शो करते हैं उसको एक मैन के ऊपर। तो वो क्या करते हैं, आपस में एक, एक तरह से कंपटीशन करते हैं कि कौन इस मैन का कोट सबसे पहले उतरवा पाएगा। तो बच्चों चलते हैं कहानी की ओर। मैंने छोटी सी समरी आपको इसकी बता दी है। वर्ड मीनिंग जो भी इसमें टफ वर्ड होंगे हम उसके साथ के साथ करते चलेंगे। Now let's start the wind and the sun. The title of the story is the wind and the sun. Wind, हवा। Sun, can you see that man walking down the road? Wind कहती है सन से, हवा, सूरज, क्या तुम उस नीचे रोड पर चल रहे मैन को देख सकते हो? I can get his coat off more quickly than you can. Quickly means होता है मतलब जल्दी से, ठीक है। तो कोट होता है जो आप देख रहे हैं, हाँ, इसमें देखो इसने कोट पहना है जो मैन है, ये विंड है और ये सन है। ये क्या कह रही है कि सन, क्या तुम उस आदमी को देख सकते हो जो रोड पर चल रहा है? मैं इसका कोट तुमसे जल्दी उतरवा सकती हूँ। सन स्माइलिंग, ये देखो पिक में भी सन स्माइल कर रहा है। सन क्या कह रहा है, we will see who is stronger. Stronger आपको पता है पावरफुल यानी शक्तिशाली। हम देखेंगे कि कौन ज़्यादा शक्तिशाली है। I will let you try first. Try means कोशिश, मैं तुम्हें पहले कोशिश करने देता हूँ। तो सन ने उसको कहा कि चलो देखते हैं कि हम में से कौन ज़्यादा ताकतवर है और मैं तुम्हें मौका दे रहा हूँ, पहले तुम कोशिश करो। विंड, हवा, puffing his cheeks and blowing hard. Puffing क्या होता है, फुला लेना। ये देखो इसने क्या किया है, अपने जो गाल हैं उनको फुला लिया है और वो ज़ोर से ब्लो कर रही है हवा को। तो wind puffing his cheeks and blowing hard, wind ने अपने गाल फुलाए और ज़ोर से फूंक मारी, फू फू फू। तो इस टाइप की उसने आवाज़ निकाली। Man, how strong the wind is today. Man क्या कह रहा है कि कितनी तेज़ हवा है आज। It is blowing my coat away. Away यानी दूर, ब्लोइंग मीन्स उड़ाना। आदमी कह रहा है आज कितनी तेज़ हवा चल रही है और मेरा कोट ये उड़ा ले जाएगी या मेरा कोट इससे बहुत उड़ रहा है। I must hold it. Hold होना होता है बेटा पकड़ना, और टाइटली होता है कसकर। राउंड मीन्स होता है कि मतलब जैसे अपने जो कोट है वो चारों तरफ इस तरह से उसने पकड़ा हुआ है। तो वो कह रहा है I must hold it tightly round myself, कि मुझे इसको टाइटली पकड़ लेना चाहिए कोट को। विंड ब्लोइंग हार्डर, जो हवा है वो और तेज़ी से बहने लगती है। वुफू, Man pulling his coat more tightly, तो जो मैन क्या करता है वो जो है हाँ उसको अपने कोट को और ज़्यादा टाइटली खींच लेता है। How cold it is, cold होता है ठंड, कितनी ठंडी है आज, कितना मतलब कितनी सर्दी हो गई है। विंड हवा। Sun I give up, give up मतलब होता है हार जाना। I can not get his coat off, sun मैं हार मानती हूँ और मैं उस आदमी का कोट नहीं उतरवा पाई। सन, सन क्या कहता है, now it is my turn, अब मेरी बारी है। Let me try, मुझे कोशिश करने दो। ही शाइन्स हार्ड, और वो तेज़ी से चमकता है। Man what a funny day, तो वो मैन क्या कहता है कि कितना फनी डे है आज, अभी तो थोड़ी देर पहले इतनी ठंड हो रही थी और अभी क्या शुरू हो गई, इतनी गर्मी। Means it was so cold and now it is so hot, कि अभी तो इतनी गर्मी वो ठंड थी और अभी कितनी गर्मी है। सन शाइनिंग हार्डर, और सन क्या करता है और ज़्यादा तेज चमकता है। I will make him feel hotter and hotter, मैं उसको बहुत गर्मी फील करवाऊंगा, बहुत ज़्यादा गर्मी मैं उसको फील करवाऊंगा। Man wiping his face, wiping होता है बेटा पोंछना, जैसे रुमाल से पोंछते हैं। तो आदमी क्या कर रहा है, अपने चेहरों को, चेहरे को पोंछ रहा है, उसको पसीने आ गए हैं क्योंकि जो सन है वो इतनी मतलब इतना चमक रहा है, उसने इतनी गर्मी कर दी है उसके, उसको पसीने आ गए हैं। तो man wiping his face, I must take off my coat, और क्या सोच रहा है अपने फेस पोंछता पोंछता कि मुझे अपना कोट टेक ऑफ यानी उतारना, मुझे अपना कोट उतार देना चाहिए। सन, सन क्या कह, कह रहा है, विंड हवा, I have won, मैं जीत गया। I have made him take off his coat, मैंने उसका कोट उतरवा दिया। तो ये थी बच्चों विंड और सन की कहानी, जिसमें वो अपने अपने आप को दोनों में से कौन कितना पावरफुल है ये शो करना चाहते हैं, और बीच में सफ़र किसको करना पड़ा, उस मैन को। तो ये थी बेटा आज की कहानी। तो अब हम आगे करेंगे इसके new words. R O A D road, road यानी सड़क। C O A T coat, coat यानी जो आपके पहनने वाला होता है वो। Quickly, Q U I C K L Y, quickly यानी जल्दी से। S T R O N G E R stronger यानी मजबूत। C H E E K S cheeks यानी गाल। W O N won man means जीत। नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर देखते हैं बच्चों। What did the wind do to get the man coat off? What did the wind do to get the man's coat off? तो आदमी का जो कोट उतरवाने के लिए हवा ने क्या किया? The wind blew very hard and strong to get the man's coat off. तो विंड क्या है, बहुत तेज़ी से चलने लगी उसका और मजबूती से मैन का कोट उतारने के लिए। What did the sun do to get the man's coat off? Sun ने क्या किया कोट उतरवाने के लिए उस मैन का?
The sun shine very hard to get the man's coat off. जो सन था वो बहुत तेज़ी से चमकने लगा। नेक्स्ट है बेटा, who won in the end? Last में कौन जीता? The sun won in the end. Who said this to whom? ये क्वेश्चन क्या है बेटा, इसमें आपको डायलॉग्स दिए हुए हैं जो बीच में हवा और सूरज ने बोले हैं, वो आपने बताना है कि किसने किसको कहे। फर्स्ट है आपका I can get his coat off more quickly than you can. मैं इस कोट को तुमसे जल्दी उतरवा सकता हूँ या सकती हूँ। तो किसने कहा था ये? ये कहा था विंड ने सन को। नेक्स्ट है आपका I will let you try first. मैं तुम्हें पहले ट्राई करने का मौका देता हूँ। तो ये कहा था sun to wind. How cold it is, कितनी सर्दी है। मैन टू हिमसेल्फ, ये आदमी ने खुद से कहा था जब वो कह रहा था ना how funny it is, कि कितना फनी है ये, अभी तो थोड़ी देर पहले इतनी गर्मी थी, सॉरी सर्दी थी और अब गर्मी हो गई। नेक्स्ट है I give up, I can not get his coat off. मैं हार गई, मैं उसका कोट नहीं उतरवा सकी। ये कहा था विंड ने सन को, यानी wind to sun. I have won, मैं जीत गया, ये कहा था sun to wind. Now let's think में आपका Rohan tries to snatch Geeta's new book from her, what do you think is the best thing to do, choose an answer. तो ये क्या कह रहे हैं बच्चों कि जो रोहन है वो गीता, जो ये देखो बेटा, ये this is Rohan and ये गीता है। ये क्या है, गीता रोहन, सॉरी रोहन गीता से उसकी जो नई बुक है, ये नई बुक लेके आओगी, वो स्नैच कर रहा है। देखो पिक में वो उससे स्नैच कर रहा है, गीता से उसकी बुक को छीन रहा है। What do you think is the best thing to do, तुम क्या, तुम्हारी जो नज़र में है वो क्या करना चाहिए गीता को, यानी अगर आप गीता की जगह होते तो आप क्या करते, या फिर आपसे यही पूछ रहे हैं कि गीता को क्या करना चाहिए जब रोहन उससे स्नैच कर रहा है। तो इनमें से आपने एक आंसर चूज़ करना है। फर्स्ट है जैसे Geeta runs away with her book, Geeta को अपनी बुक लेके भाग जाना चाहिए। Geeta fights with Rohan, Geeta को रोहन से लड़ाई करनी चाहिए। Geeta talks to Rohan, Geeta को रोहन से बात करनी चाहिए। Geeta cries in a corner, या फिर गीता को एक कोने में बैठकर रोना चाहिए। तो now share with the class why you feel so. अब क्लास को बताओ, उनके साथ शेयर करो कि आप क्या फील करते हो, क्या होना चाहिए। So the best thing is Geeta talks to Rohan because I feel so. This is the ma- uh, best manner that Rohan can have the book from Geeta. All other ways are not considered as good manners. तो अगर वो उसके साथ फाइट करेगी, this is not a good manner. और अगर वो रोने, रोने बैठ जाएगी एक कोने में तो वो डरपोक कहलाएगी। और अगर वो अपनी बुक लेके भाग जाएगी तो ये भी मैनर नहीं है गुड। तो उसको रोहन से बात करनी चाहिए।
नेक्स्ट देखो बेटा, say aloud, find a rhyming word from the story for each of these words. Bun, hold, boat, fan, sunny, pot. जो स्टोरी विंड और सन की है इसमें इनके राइमिंग वर्ड आपने देखने हैं, जैसे bun, sun, hold, cold, boat, coat, fan, man, sunny, funny, है ना। उसमें जब मैन कहता है कितना फनी डे है आज, और पोट, पोट का है hot. Here are some doing words in the story. Doing words क्या होते हैं बच्चे, जिसमें आप कुछ ना कुछ कर रहे होते हैं, एक तरह से क्रिया हिंदी में हम बोल देते हैं, that is verb you can say. So walking, smiling, blowing, pulling. Find three more doing words in the story that end in I N G and then write them here. तीन और फोर यहाँ पे दिए हुए हैं, तीन आपने स्टोरी में से और ढूंढने हैं और यहाँ पर लिखने हैं। जैसे कि स्टोरी में आ, पुटिंग है, वाइपिंग है, शाइनिंग है। Next, choose the right word from the box below and fill in the blanks. ये आपको एक पैराग्राफ दिया है, इसमें अप्रोप्रिएट वर्ड, ये जो ब्लू कलर का आपको कॉलम दिया गया है इसमें से आपने छांट के यहाँ पे फिल करने हैं इस पैराग्राफ में। सो, हम देखते हैं, one day the wind and the sun had a competition. They wanted to make a man take off his coat. First the wind blew hard, the man pulled his coat tightly round himself. Then the sun started shining hard. The man felt hot and he took off his coat. Next question देखिए बेटा. Look at these pair of words with opposite meaning. Hot, गरम, cold, ठंडा, big, बड़ा, small, छोटा, strong, बहादुर, weak, कमज़ोर। और अब नीचे जो now write the opposites of, अब आपने इसके opposite लिखने हैं, जैसे good, bad, tall, short, hard, soft, black, white. Now puzzle, जैसे ये पजल दी है, look at the picture and complete the words in the puzzle. ये इसमें से आपने पजल दी हुई है जो, और साथ ही साथ साथ ही आपको पिक्चर भी दी गई है, इसमें देख के आपको भरना है। जैसे ये हो गया आपका सी ओ ए टी कोट, यहाँ पे आपका हो गया M A N man, S U N sun and W I N D wind. Next देखो बच्चे, act out the play the wind and the sun in the class. Make paper mask for the sun and the wind using colored chart paper. Everybody can take turns to be the wind, the sun or the man. Now write two sentences about one of the masks. तो इसमें आपने एक्ट करना है बच्चों ने, कोई विंड बनेगा, कोई सन बनेगा, कोई मैन बनेगा, आपने प्रॉपर मास्क बनाने हैं, ये क्लास में करना है आपने। तो उसके बारे में किसी भी एक सेंटेंस लिखना है, चाहे वो विंड के मास्क पे लिखो आप या फिर सन के, जैसे सन का बनेगा sun mask is yellow in colour and is round shaped, it has short line starting around it which are its rays. Now आपका नेक्स्ट एक छोटी सी राइम है, अ बिग विंड।
A big wind is blowing, look at, uh, look the leaves are flying, the wind can blow trees down, it can blow houses down, my house is old, will it come down. तो इसको देखते हुए इसमें राइट और रॉन्ग के आपको फाइव सेंटेंसेस दिए हुए हैं। इस पोएम को पढ़ के आपने उनके आंसर बताने हैं। जैसे the wind can blow down a house, ये राइट है या रॉन्ग है? ये देखो फोर्थ लाइन में this is a right. Now the wind blow down a field, इसमें नहीं दिया हुआ, ये आपका राइट है। नेक्स्ट आपका रॉन्ग है। The wind can blow down a child, no. The wind can blow down a tree, yes. The wind can blow down a river, no. Next है आपका, बस आपका चैप्टर ख़त्म।
तो बच्चों ये थी आपकी एक छोटी सी story The Wind And The Sun के बारे में। तो आई होप आपको अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट चैप्टर के साथ फिर मिलेंगे। जो भी बच्चा नया है please like and subscribe and share with your friend and enjoy all the stories and poem. Till then bye bye.